तो हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो मैं चैनल आज हम बात करेंगे ओयल पुलिंग के बारे में जो हमारे ओरल हाइजीन के लिए नह सरी है तो क्या आपको पता है कि हमारे दातों में हमेशा 700 बैक्टीरिया प्रेजंट रहते हैं और जिनमें से 350 टाइपस बैक्टीरिया हमेशा हमारे दातों में प्रेजंट रहते हैं तो इन स्पाइट ऑफ ब्रशिंग योर टूथ तूथ यूजिंग यो फ्लॉसर उसके बाद भी आपको औरल हाइजीन की जरुवत है तो इसके लिए मैं आपको औरन के बताऊंगा आल पुलिंग आपको घो करना है कैसे करना है आपको ओयल लेना है कोई भी आप ले सकते हैं जिसमें से सबसे अच्छा जो है वह कोकोनट ऑल है बट आयुरवेड में सैसमे ओयल को भी इंपोर्डेंज भी गई है तो कोई भी आप लिजिए 15 ml फिफ्टी मिलिलिटर ली ली जिए उसको अपने मुह में ली जिए और आपको 15-20 मिनट्स उसको रिंस करना है मौत में तो बेगिनर्स के लिए दे के ओनली यूज फॉर फाइव इनिशल स्टेज इस उसके बाद आप उसको रिंस करिए तो उसके साथ-साथ आपको यह और काम भी कर सकते हैं अगर आपको बूरिंग लग रहा है के बाद ही आपको कुछ पीजिया या खाइए ठीक है फिर ओयल पुलिंग सिर्फ आपके बैक्टरिया को यह नहीं किल करती दे मौशराइज यूर गम सॉल्टा इंक्रीज सलाइवा प्रोड़क्शन विच किल्स दबैक्टरिया बट यह जो मैंने मैथर पताया आपको यह आप ब्रशिंग या फ्लॉसिंग या उस उसके प्लेस में नहीं करना आपको धिस विद् विद ब्रशिंग यो टीथ उसको आपको दोनों को ही करना पड़ पड़ेगा साथ में तो इसका बहुत एड्वांटेज जैसे कि एंटी-इंफ्लेमेंटरी है तो इन फेमेशन नही so oil pulling basically increase saliva production which reduces bacteria and it moisturize your gums also so it is very beneficial so for more healthy contents please subscribe my channel and thank you so much